मध्यपूरा में हत्या और लूट के मामलों पर अंकुष नहीं लग रहा है लगतार पुलिस प्रशासन को अपराधियों दोरा खुलियाम चुनौती दी जा रही है ताज़ा मामला मध्यपूरा सदर थानक्षेत्र के सकरपूर गाव के वाड नमबर पांच का है जहां देर रात एक ही परिवार के एक महिला समय तीन लोगों की गोली मार कर हत्या कर दी गई हत्या की घटना के बाद आसपास देश्यक का महौल है हत्या की पीछे की वज़र पारिवारिक विवाद बताई चा रही है पुलिस ने तीनों म्रे तक के शर्फ को ट्रैक्टर से पोश्ट माटन के लिए मध्यपूरा सरदर अस्पताल भेजा मौके पर मध्यपूरा एसपी राजेश कुमार ने घटना के समन में बताया कि दो मामले सामने आ रहे है एक सूर्य नारांचा और उनके गोतिया से जमीन का विवाद चल रहा था साथी पारिवारिक विवाद भी होने की संभावना है सभी बिंद्वों पर अनुसंधान किया जा रहा है जल्द ही मामले का खुलासा होगा अब इस चीजों को हम लोग समझ रहे हैं बहुत सरी बाते भी आ रही है अम लोगों लोगों डॉब स्कॉड को भी बुलवाया है एपसल टीम को भी बुलवाया है अनुसंधान से बाते क्लियर हो जाएगी मामला क्या है अभी बहुत इसपस्ट लोगों द्वारा भी नहीं बताया जा रहा है और हम लोग भी चीजों को मारे की से भी बिछण कर रहे हैं देख रहे हैं बहुत जल्दी मामला समझ में आ जागा पिर हम लोग इसमें आगे करों एकर रहे हैं अब कहां थे और कैसे जनकरी मेली तगल में वहां रख रहा है आपके भाई का किसी कोई बिवाद था है बिवाद तो क्या जगा से है बिवाद को में यक ठोन है जगा जमिन का भी बिवाद है अबरका सबकारी साधी किया है दो जो तिन तिन को करके उससा भी बिवाद है जहां से जो भगवान से जो खला हो हम तुने किसी को दख्या है जो कौन ऐसा किया है कि फ्लावर पार्क जहां आकरशक फूल मोह लेंगे आपका दिल रात में आकरशक लाइट से नजारा होगा रंगी परिवार के साथ उठाए ट्रैंपॉलिन पार्क कलोट्स एकी जगह पर मिलेगा एम्यूसमेंट पार्क जिपलाइं बर्ड पार्क पिकनिक और कुलर चाय का मज़ा मंडे टू फ्राइडे एंट्री फीस सिर्फ 200 रूपे और सैटर्डे और हॉलिडेज में महस 300 रूपे में भरपूर मनोरंचन तो आएए वाइल्ड वादी